सो, पिछली क्लास में हम लोगों ने log based recovery protocol start किया था, कुछ बेसिक्स हमने डिस्कस किए थे। So let me remind those basics again. So आपको याद होगा कि मैंने बताया था कि लॉग बेस्ड रिकवरी प्रोटोकॉल में जो रिकवरी मैनेजर है वो एक फाइल मेंटेन करता है जिसे हम लॉग फाइल बोलते हैं, और इस फाइल में ट्रांजैक्शंस की सारी एक्टिविटीज़ को रिकॉर्ड किया जाता है। क्या क्या एक्टिविटीज़, ट्रांजैक्शन कब स्टार्ट हुआ, ट्रांजैक्शन कब कमिट हुआ, अगर ट्रांजैक्शन अबॉर्ट हुआ है तो कब अबॉर्ट हुआ, और उसने मॉडिफिकेशंस जो किए हैं उनकी भी इंफॉर्मेशन रखी जाती है। ठीक है, सो इन इंफॉर्मेशन को कुछ रिकॉर्ड्स के फॉर्म में स्टोर किया जाता है आपकी लॉग फाइल में, और इन रिकॉर्ड्स को हम लॉग रिकॉर्ड्स बोलते हैं। सो, कुछ टाइप के रिकॉर्ड्स हैं जिनको आप क्लासीफाई कर सकते हो कुछ कैटेगरी में। जैसे एक रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे तो this type T I comma start, so ये लॉग रिकॉर्ड है, हम इसे स्टार्ट लॉग रिकॉर्ड बोलते हैं, और ये इंडिकेट करता है कि ट्रांजैक्शन टी आई स्टार्ट हुआ। ओके, नाउ ये भी आपको इम्पोर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि जो लॉग्स हैं, लॉग रिकॉर्ड्स हैं लॉग फाइल में क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखे जाते हैं। दैट्स मीन्स जिस टाइम पर जो एक्शन एग्जीक्यूट हुआ है उस एक्शन के आ, क्या का जो टाइम है वो टाइम के बेस पर उसे रिकॉर्ड किया जाता है। तो अगर दो एक्शंस में एक एक्शन वन एक्शन टू से पहले ऑकर हुआ है तो एक्शन वन का लॉग रिकॉर्ड एक्शन टू के लॉग रिकॉर्ड से पहले आएगा। ओके, सो एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर मेंटेन होता है। नाउ दूसरे टाइप का जो लॉग रिकॉर्ड है जो किसी भी ट्रांजैक्शन के मॉडिफिकेशन को एक्टिवेट सॉरी मॉडिफिकेशन को स्टोर करता है या उसकी इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है, हम उसे बोलते हैं update log record. So update log record किसी भी ट्रांजैक्शन द्वारा जो राइट ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है उसकी इंफॉर्मेशन को वो रिकॉर्ड करता है। So this is an example of a update log record. आप देख सकते हैं T I comma X comma V one comma V two. So यहाँ पर टी आई क्या है, ट्रांजैक्शन का आइडेंटिफायर, एक्स जिस डेटा आइटम को मॉडिफाई हो रहा है उसका आइडेंटिफायर, वी वन क्या है, एक्स की मॉडिफिकेशन से पहले वाली वैल्यू जिसे हम ओल्ड वैल्यू के नाम से रेफर करते हैं, और वी टू क्या है, आफ्टर मॉडिफिकेशन जो नई वैल्यू आपने एक्स को दी है वो value. So this is called new value. ठीक है, so V one old value हो गई, वी टू नेक्स्ट नई वैल्यू हो गई। ये मॉडिफिकेशन से पहले की वैल्यू है वी वन और वी टू मॉडिफिकेशन के बाद की वैल्यू है। ओके, देन एक और लॉग रिकॉर्ड आपको देखने को मिलता है वो है T I comma commit. So ये इंस्ट्रक्शन, uh, ये लॉग रिकॉर्ड इंडिकेट करता है कि particular transaction T I commit हो गया है। ओके, नाउ इसी तरीके से एक लॉग रिकॉर्ड और देखने को मिल सकता है आपको वो है T I com T I abort. So T I abort indicate करता है कि ट्रांजैक्शन टी आई अबॉर्ट हो चुका है। Okay, so abort log record कब लिखा जाता है? जब एक ट्रांजैक्शन जो किसी वजह से फेल हो गया तो उसे अंडू किया गया है अगर, तो उसके उस अंडू ऑपरेशन को मार्क करने के लिए कि उस ट्रांजैक्शन का अंडू किया जा चुका है, तो उसके लिए T I abort log record लिखा जाता है। There are some more type of log records जो कि आपके फाइल में, लॉग फाइल में हो सकते हैं। ओके, now ये भी आपको याद रखना है कि जो लॉग रिकॉर्ड्स हैं वो आपके परमानेंटली एक स्टेबल स्टेबल स्टोरेज में लिखे जाते हैं। That means so that ये हमेशा आपको अवेलेबल रहे। Okay, so let's go ahead. ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इमीडिएट और मॉडिफिकेशन। जैसे इमीडिएट मॉडिफिकेशन आपको याद होगा, मैंने बताया था कि इमीडिएट मॉडिफिकेशन में क्या होता है, जो ट्रांजैक्शन चेंजेस कर रहा है वो इमीडिएटली आपके बफर में राइट कर दिए जाते हैं। डेफर्ड मॉडिफिकेशन में क्या होता है कि जो मॉडिफिकेशन है वो बफर में या डिस्क में इमीडिएटली नहीं लिखे जाते हैं। ट्रांजैक्शंस अपने लोकल स्पेस जो है उसका वहाँ चेंजेस करता रहता है, क्योंकि लोकल स्पेस में भी जो वेरिएबल्स हैं या डेटा आइटम्स हैं उनकी कॉपी है उसके पास, वो वहाँ मॉडिफाई करता है। लेकिन जब ट्रांजैक्शन कमिट होने जाता है तब एक्चुअली आपके बफर स्पेस में मॉडिफिकेशन किया जाता है। तो ये दोनों में बेसिक डिफरेंस है। I think we have discussed this example. Okay, no problem.
Discuss नहीं किया।
हाँ, कल नहीं किया था डिस्कस ये।
No sir.
Okay, चलिए ठीक है। सो, uh, एक डेफिनेशन थी शायद, I guess ये हम लोग प्रीवियस क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। ओके, फिर भी रिपीट कर लेते हैं। सो, ट्रांजैक्शन को कमिट कब कहा जाता है? Log record log based protocol में के अकॉर्डिंग जब ट्रांजैक्शन का commit log record log file में लिख गया है, इसका मतलब आप मान लेंगे कि ट्रांजैक्शन कमिट हो गया है। ओके, सो अब जब ट्रांजैक्शन कमिट हो गया है तो इसका मतलब है कि अब लॉग बेस्ड रिकवरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो कमिटेड ट्रांजैक्शन है उस ट्रांजैक्शन ने जो भी मॉडिफिकेशन डेटाबेस में किए हैं वो हर हाल में परसिस्ट करना चाहिए डेटाबेस में। परसिस्ट से मतलब मेरा है हर हाल में डेटाबेस में वो होने चाहिए, हार्ड डिस्क में लिखे जाने चाहिए। सो, ये लॉग बेस्ड रिकवरी का की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर लॉग फाइल में कमिट रिकॉर्ड किसी ट्रांजैक्शन का आ गया है तो अब उसको कैसे कमिट कराना है, उसके मॉडिफिकेशंस को कैसे ड्यूरेबल बनाना है, that means durability property कैसे इंश्योर करनी है, ये लॉग बेस्ड रिकवरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और लॉग बेस्ड रिकवरी प्रोटोकॉल इसको काम को करता भी है।
ओके, सो ये एक एग्जांपल है जिसमें इमीडिएट डेटाबेस मॉडिफिकेशन लेकर के चले गए। सो, ये एग्जांपल में आप देखेंगे दो ट्रांजैक्शंस हैं। सो, आप इस ट्रांजैक्शन से शायद फेमिलियर होंगे टी जीरो। तो टी जीरो एक ट्रांजैक्शन है जो अकाउंट ए से अकाउंट बी में फिफ्टी डॉलर ट्रांसफ़र करता है। आप इस अकाउंट इस ट्रांजैक्शन से फेलियर फेमिलियर हैं क्योंकि ये ट्रांजैक्शन बुक में काफ़ी बार रेफर किया गया है। ट्रांजैक्शन के चैप्टर में हमने ये ट्रांजैक्शन डिस्कस किया हुआ है। सो लेट्स लेट्स सी कि अगर ये ट्रांजैक्शन जब एग्जीक्यूट होता है तो लॉग फाइल्स कैसे राइट होते हैं। सो, आपको याद होगा जब ट्रांजैक्शन टी आई स्टार्ट होगा तो जैसे मैंने बताया कि एक स्टार्ट लॉग रिकॉर्ड लिखा जाएगा। सो, यहाँ पर उस ट्रांजैक्शन का कोड याद नहीं है अवेलेबल स्लाइड में, बट आप मुझे I hope वो कोड आपको याद होगा। ठीक है, नहीं याद होगा then मैं फिर भी आपको स्टेप्स वो साथ में बताता चलूँगा। So bear with me that. So सबसे पहले आपको याद है कि ट्रांजैक्शन जब स्टार्ट होता है तो आप स्टार्ट लॉग रिकॉर्ड लिखेंगे। सो ट्रांजैक्शन का एक्चुअल स्टार्ट करने से पहले लॉग फाइल में रिकवरी मैनेजर क्या करेगा, ये एक रिकॉर्ड लिख देगा। Let me use the notation. Okay, so ये लॉग रिकॉर्ड इंडिकेट करता है कि ट्रांजैक्शन टी जीरो स्टार्ट हो गया है। ओके, सो टी जीरो पहले ये वाला लॉग रिकॉर्ड जो है ना लॉग फाइल में एंटर कर दिया जाएगा, इसके बाद ट्रांजैक्शन टी जीरो को स्टार्ट कर दिया जाएगा। अब आपको याद होगा ट्रांजैक्शन टी जीरो पहला ऑपरेशन सबसे पहले क्या करता है कि वो ए की वैल्यू रीड करता है, है ना, याद होगा, रीड ए कमांड इशू करता है। So read A command issue का मतलब ए की वैल्यू जो कि वन थाउजेंड था उसे रीड कर लिया उसने। फिर आपको याद होगा इंस्ट्रक्शन अगली थी A equal to A minus fifty, so A में से फिफ्टी सब्ट्रैक्ट कर दिया। ओके, सो जैसे ही उसने ए की वैल्यू में फिफ्टी सब्ट्रैक्ट किया तो इसके लिए एक करस्पॉन्डिंग लॉग रिकॉर्ड लिखा जाना चाहिए। सो वो लॉग रिकॉर्ड क्या होगा, modification log, update log record. So log file में पहले एक अपडेट लॉग रिकॉर्ड एंटर किया जाएगा, फिर मॉडिफिकेशन किया जाएगा। सो यहाँ पर हम इमीडिएट मॉडिफिकेशन अप्रोच लेके चल रहे हैं, तो ये मॉडिफिकेशन मान लेते हैं बफर में भी इमीडिएटली चेंज हो जाएगा। ओके, सो ए की वैल्यू जो आउटपुट बफर है उसमें ए की वैल्यू राइट ए के बाद हालाँकि चेंज होगी। अभी ए की वैल्यू ये A equal to A minus fifty से टेम्परेरी चेंज होगा, जो कि लोकल वेरिएबल में चेंज होगा। सो ओके, लोकल वेरिएबल में चेंज करने के बाद राइट ए कमांड इशू होगी। Okay, so log record write A command से पहले लिखा जाएगा। सो राइट ए कमांड जब ट्रांजैक्शन इशू करता है, आपको याद होगा इस ये कमांड थी राइट ए, और ये कमांड किसके बाद आती है, जब ए की वैल्यू को 50 सब्ट्रैक्ट कर दिया गया था। That means A equal to A minus fifty instruction के बाद ये कमांड आती है। सो, जब ये राइट ए कमांड इशू होगी तो इस कमांड के एग्जीक्यूट होने से पहले, ठीक है, एग्जीक्यूट होने से पहले एक लॉग रिकॉर्ड लिखा जाएगा लॉग फाइल में। वो क्या होगा, दिस वन, क्योंकि टी जीरो क्या कर रहा है, ए की वैल्यू को मॉडिफाई कर रहा है। ओके सो यहाँ पे एंट्री कर दी गई टी जीरो, मतलब क्योंकि ट्रांजैक्शन टी जीरो मॉडिफिकेशन कर रहा है, ए क्योंकि डेटा आइटम ए मॉडिफाई हो रहा है। Then one thousand, one thousand क्यों लिखा गया है, क्योंकि ए की करंट वैल्यू मॉडिफिकेशन से पहले वन थाउजेंड है एंड नई वैल्यू जो होने वाली है वो फिफ्टी कम होकर के नाइन फिफ्टी होने वाली है। ओके सो ये लॉग रिकॉर्ड लिख दिया जाएगा डिस्क फाइल, आपकी लॉग फाइल में सेव हो गया। इसके बाद ये कमांड एक्चुअली एग्जीक्यूट होगी और इस कमांड के एग्जीक्यूशन का मतलब क्या हुआ, इमीडिएट मॉडिफिकेशन हम बात कर रहे हैं, तो इमीडिएटली जो बफर होगा मेमोरी का, जो आपका मेमोरी बफर है, वहाँ पर ए की वैल्यू को जो कि वन थाउजेंड थी उसको नाइन फिफ्टी कर दिया जाएगा। और ट्रांजैक्शन ने मान लिया कि ये राइटिंग डिस्क में भी हो चुकी है, हालाँकि ये डिस्क में चेंज नहीं हुआ है, अभी बफर में चेंज हुआ होगा। डिस्क में चेंज तो तब ट्रांसलेट होगा जब या तो ट्रांजैक्शन कमिट हो जाए या फिर बफर मैनेजर डिसाइड करेगा तब होगा। ओके सो वो हमारा इशू नहीं है, अभी हम मान लेते हैं कि बफर में मॉडिफिकेशन जो हो गया वो परमानेंट है। ओके नाउ इसके बाद आपको याद होगा राइट ए के बाद अगली इंस्ट्रक्शन जो थी ट्रांजैक्शन की वो थी रीड बी, है ना। सो बी की वैल्यू को रीड करेगा ट्रांजैक्शन, इसके लिए कोई लॉग रिकॉर्ड लिखा नहीं जाएगा, ध्यान रखना रीड ऑपरेशन के लिए आ, कोई लॉग रिकॉर्ड लिखने की वैसे बहुत एसेंशियल जरूरत नहीं है, बट समटाइम्स ऑडिटिंग के लिए हो सकता है आप लिखें, बट चूँकि हमें उससे अभी यहाँ कंसर्न नहीं है ऑडिटिंग से रिलेटेड, हम केवल रिकवरी पर ध्यान दे रहे हैं, तो रिकवरी मैनेजर को उस ट्रांजैक्शन, उस रीड ऑपरेशन के लिए कोई भी लॉग रिकॉर्ड लिखने की जरूरत नहीं है, सो हम उसके वहाँ यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। ओके सो रीड जब कर लिया बी की वैल्यू, इसके बाद ट्रांजैक्शन क्या करेगा, अगला इंस्ट्रक्शन आपको याद होगा था B equal to B plus fifty, क्योंकि जो फिफ्टी डॉलर आपने ए से सब्ट्रैक्ट किया था वो बी में ऐड करना है। तो ये जो मॉडिफिकेशन है ध्यान रखना B equal to B plus fifty, ये केवल ट्रांजैक्शन की लोकल कॉपी में हो रहा है, अभी ये मॉडिफिकेशन ओरिजिनल कॉपी में नहीं हो रहा है और इसके लिए कोई लॉग रिकॉर्ड लिखने की जरूरत नहीं है। ओके नाउ जैसे ही राइट बी इंस्ट्रक्शन इशू होती है similar to that, so write B instruction issue होगी तो ऑब्वियसली राइट बी इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट किया जाएगा, लेकिन जैसा कि मैंने पहले बताया था कि एक्चुअल ऑपरेशन होने से पहले, एग्जीक्यूशन होने से पहले लॉग रिकॉर्ड फाइल में एंटर किया जाएगा, लॉग फाइल में। सो लॉग फाइल में रिकॉर्ड लिखा जाएगा दिस रिकॉर्ड। सो ये रिकॉर्ड क्या इंडिकेट कर रहा है या क्या क्या चीज़ है इसमें, टी जीरो ट्रांजैक्शन का नाम जो बी को जो मॉडिफिकेशन कर रहा है, डेटा आइटम का आइडेंटिफायर बी है यहाँ पर क्योंकि बी मॉडिफाई हो रहा है, जो मॉडिफिकेशन से पहले value that means old value two thousand, modification के बाद that means new value two thousand fifty. Okay so ये लॉग रिकॉर्ड डेटाबेस में एंटर हो गया, सॉरी लॉग फाइल में एंटर हो गया, डेटाबेस से मतलब लॉग फाइल में एंटर हो गया। जैसे ही ये लॉग फाइल में सेव होता है, अब ये राइट बी कमांड जो है ये इसका इम्पैक्ट जो है बफर में लिखा जा सकता है, क्योंकि हम इमीडिएट मॉडिफिकेशन की बात लेके चल रहे हैं यहाँ पर। सो इमीडिएट मॉडिफिकेशन का मतलब है ये चेंज अब बफर में रिफ्लेक्ट हो जाना चाहिए। So write B command execute होगी और बफर में जो बी की वैल्यू थी वो 2050 हो जाएगी और ट्रांजेक्शन मान लेगा कि वो राइटिंग करके कम, अपना काम कर चुका है। इसके बाद सारी इंस्ट्रक्शंस के बाद आपको याद होगा कि कमिट इंस्ट्रक्शन थी। सो अगर बिना किसी प्रॉब्लम के कमिट इंस्ट्रक्शन ट्रांजेक्शन कमिट हो जाता है तो कमिट होने से पहले भी कमिट लॉग रिकॉर्ड लिखा जाएगा। ठीक है? सो कमिट लॉग रिकॉर्ड होने का मतलब हो गया कि transaction T zero successfully commit हो गया है। और जब ये लॉग रिकॉर्ड लॉग फ़ाइल में लिख गया है तो अब रिकवरी मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये जो चेंजेज हुए थे ए और बी की वैल्यू में, ये परमानेंट डिस्क में हो जाने चाहिए। अभी ना हो, बाद में हो जाए, लेकिन होने चाहिए। ठीक है? So this is how the things will go. Now suppose अब इसके बाद एक और ट्रांजेक्शन स्टार्ट होता है जो टी वन ट्रांजेक्शन है। सो टी वन ट्रांजेक्शन का क्या काम है कि ये सी में one hundred, so C is some account let's assume, so ये उसमें से हंड्रेड रुपीज सब्ट्रैक्ट करता है। सो लेट्स, ये एक तरीके का विड्रॉल जो है आपका उससे रिलेटेड ट्रांजेक्शन है। ओके, सो सपोज ये ट्रांजेक्शन स्टार्ट होता है और ये ट्रांजेक्शन जैसे ही स्टार्ट होगा तो ओबियसली स्टार्ट करने से एक्चुअली पहले, फॉर्मली स्टार्ट करने से पहले टी आई स्टार्ट एक लॉग रिकॉर्ड लिखा जाएगा। So T I start, sorry T one start, so T one start log record लिखा जाने का मतलब हो गया कि ट्रांजेक्शन टी वन स्टार्ट किया जा सकता है। सो ये लॉग रिकॉर्ड पहले लिखा गया और अब ट्रांजेक्शन टी वन को स्टार्ट कर दिया जाएगा। That means active state में लिया जाएगा। और एक्टिव स्टेट में आने के बाद ट्रांजेक्शन टी क्या कर रहा है, इसने सी की वैल्यू रीड की, रीड सी किया। सो सी की जो भी वैल्यू थी इसने रीड कर ली। तो ऑब्वियसली सी की वैल्यू अगर आप इस लॉग रिकॉर्ड से देखें, क्योंकि यहाँ कोड नहीं है तो मुझे लॉग रिकॉर्ड से ही सी की वैल्यू आपको देख के बताना पड़ेगी। सो ऑब्वियसली सी की वैल्यू क्या होगी, सेवन हंड्रेड। सो सी की वैल्यू 700 थी, इसने रीड किया। इसके बाद सी की वैल्यू में उसे सब्ट्रैक्शन करना है, तो इसने C equal to C minus hundred किया और ये जो मॉडिफिकेशन है सी की वैल्यू में ये अभी लोकल कॉपी में हुआ है। इसके बाद ट्रांजेक्शन क्या करेगा, राइट सी कमांड इशू करेगा। राइट सी आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ भी हुआ है राइट सी। सो ये जो राइट ऑपरेशन है, ये राइट ऑपरेशन क्या करता है, बफर में चेंज करता है, एक्चुअली आउटपुट बफर में, मेन मेमोरी में जो आउटपुट बफर है वहाँ। So write C instruction execute होगी, लेकिन आपको मालूम है कि मॉडिफिकेशन से पहले लॉग रिकॉर्ड लिखा जाना जरूरी है। सो, एक लॉग रिकॉर्ड इस तरीके से एंटर किया जाएगा। नाउ ये लॉग रिकॉर्ड क्या इंडिकेट कर रहा है आपको कि टी वन ट्रांजेक्शन है जो मॉडिफिकेशन कर रहा है। किस डेटा आइटम को मॉडिफिकेशन हो रहा है, सो डेटा आइटम सी है।
मॉडिफिकेशन से पहले जो वैल्यू है that means जिसे आप ओल्ड वैल्यू नाम से रेफर करते हैं, ये 700 है और मॉडिफिकेशन के बाद जो नई वैल्यू है वो है 600 ओके और ये लॉग रिकॉर्ड लिख जाने के बाद अब बफर में, आउटपुट बफर में ये चेंज होगा। ओके तो सी की वैल्यू 600 हो जाएगी। अब हो सकता है कि बफर मैनेजर इन सारे मॉडिफिकेशन को डिस्क में राइट कर दे या ना भी करे, लेकिन बफर में ज़रूर चेंजेस हो गए हैं। Now suppose T one successfully commit हो जाता है तो ये लॉग रिकॉर्ड भी एंटर कर दिया जाएगा और इसके बाद टी वन को कमिट कर दिया जाएगा। और टी वन के कमिट होने का मतलब है अब ये इंश्योर करना है रिकवरी मैनेजर को कि जो ए बी और सी की जो फाइनल वैल्यूज हैं ये डिस्क में रिफ्लेक्ट होने चाहिए। Okay so this is how the things works. Okay but अभी हमने ध्यान रखना है कि अभी हम uh, कुछ बेसिक्स प्रिपेयर कर रहे हैं। This is not the exact protocol. Actual जो एल्गोरिथम है रिकवरी की वो हम कुछ देर बाद डिस्कस करने जा रहे हैं। सो, ये आपका हम बैकग्राउंड, मैं बैकग्राउंड प्रिपेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ सो that आप कॉन्सेप्ट्स को आगे समझ पाएँ। सो this is how जो ट्रांजेक्शन्स एग्जीक्यूट जब हो रहे हैं नॉर्मल सिचुएशन में ऑब्वियसली, तो इस तरीके से लॉग फाइल्स मेंटेन होती हैं। ओके सो I hope अब आपको uh, कोई डाउट नहीं होगा। अगर एक कोई डाउट है then आप पूछ सकते हैं अभी, नहीं तो हम आगे बढ़ेंगे। सो, किसी को कोई डाउट है?
No sir.
Okay then we can continue. Okay so let's okay so now अब हम दो ऑपरेशंस की बात करने वाले हैं। फंडामेंटल ऑपरेशंस हैं एक तरीके से, दो बेसिक फंक्शंस हैं जो आपके रिकवरी मैनेजर को जरूरत होती है उन फंक्शंस की। सो, वो दो फंक्शंस हैं undo and redo. Okay so ये दो फंक्शंस हैं जिन जो रिकवरी मैनेजर इनको रिकवरी के टाइम पर या किसी ट्रांजैक्शन के फेलियर के टाइम पर इनको कॉल करता है और इनकी मदद से ही वो अपना काम पर कंप्लीट करता है। सो, ये दो बिल्डिंग ब्लॉक फंक्शंस हैं जो रिकवरी मैनेजर यूज करता है। So let's see them one by one. So undo जो फंक्शन है, you can see here. So दो फंक्शंस हैं, एक undo undo transaction and redo transaction. One minute. So let's talk about this function first. So undo T I, undo T I का मतलब क्या है? टी अंडू एक जो फंक्शन है, सो फंक्शन को आपको मालूम है कि इनपुट रिक्वायर्ड होता है। सो अंडू जो ट्रांजेक्शन, अंडू जो फंक्शन है रिकवरी मैनेजर का, इसको एक ट्रांजैक्शन आपको इनपुट में देना होता है। सो अंडू टी आई का मतलब क्या है? ये ये फंक्शन टी आई ट्रांजैक्शन को अंडू करेगा।
ओके, सो अंडू टर्म से आप लोग फेमिलियर हैं, आपने काफ़ी जब एम एस ऑफिस या एम एस पेंट में वर्क किया होगा या कई सारे एडिटर्स में काम किया होगा तो अंडू फंक्शन को आपने बहुत यूज किया होगा। ठीक है, सो अंडू में आपको याद होगा कि आप, अ, अंडू ऑपरेशन क्या करता है, जिस ऑर्डर में आपने टास्क किए थे उसी ऑर्डर में उनको आप, अ, रिवर्ट बैक कर सकते हैं और आप प्रीवियस एक स्टेज पर आ सकते हैं। जैसे आपने मान लीजिए एक फाइल है, उसमें कुछ चेंजेस किए, चार छह लाइन ऐड करी एक एक करके, तो आप उन लाइंस को रिमूव भी कर सकते हो अंडू करके एक एक करके। या कोई आपने डायग्राम बना रहे हैं उसमें कुछ मॉडिफिकेशंस किए, एजेज एंड बॉक्सेस ऐड किए और आपको लगता है कि हमने कुछ गलती कर दी है, तो आप एक प्रीवियस बैक स्टेज में जाना चाहते हैं तो आप अंडू कर लेते हैं। सो I hope सब लोग अंडू से काफ़ी फेमिलियर होंगे, है ना। सो ये अंडू हालांकि एग्जैक्टली वही अंडू नहीं है, बट वर्क कुछ है वैसा ही है। ओके, सो अंडू टी आई का मतलब क्या है कि ये, अ, जो फंक्शन है ये एक ट्रांजैक्शन ने जो जो मॉडिफिकेशन किए हैं ये उन मॉडिफिकेशन को वापस रिस्टोर करता है, उनको, उनको एक तरीके से इनइफेक्टिव बनाता है, हटा देता है उन मॉडिफिकेशंस को। और ये जो मॉडिफिकेशंस जिस ऑर्डर में हुए थे उसके रिवर्स ऑर्डर में हटाए जाते हैं। ठीक है, सो अंडू ऑपरेशन होने के बाद ऑब्वियसली अंडू ऑपरेशन जिस टाइम एक ट्रांजैक्शन ने टीआई जिस टाइम पर शुरू हुआ था उसी स्टेज पर लेके आ जाएगा। सो let's say suppose एक ट्रांजैक्शन टीआई है, सो इसने, अ, let's say कुछ ऑपरेशंस हैं, ये एक लाइन एक ऑपरेशन को इंडिकेट कर रही है, ये ऑपरेशंस किए। इस पॉइंट ऑफ टाइम पर, अ, आपको यहां से अब अंडू करना है, मान लीजिए सपोज that. सो अब अंडू करने का मतलब क्या है, पहले आप इस इंस्ट्रक्शन ने जो कुछ चेंजेस किए हैं, इस वाली इंस्ट्रक्शन ने, this one, इसने जो भी चेंज किए हैं इसको आप वापस करेंगे। फिर ये जो लाइन है, ये लाइन इसने कोई चेंज किया है, आप इसे अंडू करेंगे। इस लाइन ने फिर कोई चेंज किया इसे अंडू करेंगे। इस लाइन ने कोई जो चेंज किया है अंडू इसे करेंगे। इस लाइन ने जो कोई चेंज किया है उसे अंडू करेंगे। तो आप देख रहे हैं हम रिवर्स ऑर्डर में अंडू कर रहे हैं। ओके, सो जो लाइन, जो एक्शन सबसे पहले परफॉर्म हुआ था वो बाद में अंडू होगा। ओके, सो लीफो ऑर्डर एक तरीके से दिखाई दे रहा है आपको अंडू ऑपरेशन में, लीफो ऑर्डर। सो सबसे पहले रिसेंट जो टास्क है वो अंडू होता है, फिर उसके रिसेंट का रिसेंट अंडू होगा and so on. Okay, so undo operation की मदद से क्या होगा कि आप एक ट्रांजैक्शन इसके स्टार्ट होने से पहले डेटा, एक डेटाबेस की स्टेट लेट से एस वन थी और यहाँ स्टेट एस टू है, तो अंडू ऑपरेशन एस टू आपके डेटाबेस को एस टू स्टेट से वापस एस वन स्टेट में ले आएगा। ओके, now अब हम क्वेश्चन आता है कि हम अंडू कर क्यों रहे हैं। सो अंडू हम एक्चुअली तब करते हैं जब एक ट्रांजैक्शन को के बारे में आपको पता चलता है कि ये अब अपना नॉर्मल ऑपरेशन कंटिन्यू नहीं कर सकता है। That means ये ट्रांजैक्शन अब, आ, हमें यहीं पर रोकना पड़ेगा और इस, इसके इम्पैक्ट्स को खत्म करना है। एटोमिसिटी प्रॉपर्टी आपको याद होगा। सो एटोमिसिटी प्रॉपर्टी में हम क्या कहते हैं, अगर ट्रांजैक्शन पार्शियली एग्जीक्यूट हो, हो पाया है, पूरा एग्जीक्यूट नहीं हो पाया, कमिट नहीं हो पाया है, तो आपको उसके ऑपरेशंस को रिवर्ट कर देना है।
तो रिवर्ट करने के लिए हम अंडू करते हैं। सो ऑब्वियसली जब ट्रांजैक्शन पार्शियली कंप्लीट हुआ है तो मोस्ट प्रोबेबली हाई चांसेस हैं कि S2 जो स्टेट होगी डेटाबेस की, ये एक इनकंसिस्टेंट स्टेट होगी। Okay, I am not saying कि हमेशा ये ऐसा ट्रू होगा, बट मेजोरिटी ऑफ केसेस में या हाई हाई प्रोबेबिलिटी होगी कि S2 may be an inconsistent state. Okay, क्योंकि ट्रांजैक्शन पार्शियल एग्जीक्यूट हुआ है, और जब इनकंसिस्टेंट स्टेट में है तो आपको इसे इस स्टेट से वापस डेटाबेस को S1 जो कि एक कंसिस्टेंट स्टेट होगी उसमें लेके आना पड़ेगा। सो, इसके लिए आप अंडू ऑपरेशन करते हैं। नाउ जब अंडू ऑपरेशन परफॉर्म होता है, सो ये एक्चुअली हम ट्रांजैक्शन को अबॉर्ट करने के लिए करते हैं। ओके, सो अंडू ऑपरेशन का इस्तेमाल हम एक ट्रांजैक्शन को अबॉर्ट करने के लिए करते हैं, और आपको मालूम है कि एक ट्रांजैक्शन को अबॉर्ट किस स्टेज में किया जाता है या अबॉर्ट स्टेट का मतलब क्या है। ओके, अगर आपको नहीं याद है then transaction की जो स्टेट्स वाला जो लेक्चर है उसको आप रेफर करिए। ओके, now जब अंडू आप लॉग रिकॉर्ड, जब आप अंडू ऑपरेशन करते हैं तब भी कुछ टाइप के लॉग रिकॉर्ड डेटाबेस में लॉग फाइल में एंटर किए जाते हैं। ओके, सो इसके लिए आपको अंडू लॉग रिकॉर्ड राइट करना होता है। ओके, सो आपका जो अपडेट लॉग रिकॉर्ड है उसकी जगह पे आप आ, उसी अपडेट लॉग रिकॉर्ड की मदद से अंडू लॉग रिकॉर्ड लिखते हैं। ओके, सो जैसे एक हो सकता है कि आपके पास एक लॉग रिकॉर्ड था T zero, let's say A, sorry, and let's say one thousand old value और न्यू वैल्यू 950। आपको याद है ये प्रीवियस ट्रांजैक्शन से ही कमांड ले रहा हूँ मैं, इंस्ट्रक्शन ले रहा हूँ एग्जाम्पल के तौर पर। सो सपोज ये एक लॉग रिकॉर्ड है जो आपको अंडू करते समय सामने आता है। सो अंडू करते समय आपने आइडेंटिफाई किया क्योंकि आपको इसको अंडू करना है इस एक्शन को, और ये एक्शन क्या कह रहा है कि ट्रांजैक्शन टी जीरो ने ए की वैल्यू को 1000 से 950 कर दिया था। तो ऑब्वियसली आपको इसको अंडू करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक नया लॉग रिकॉर्ड डेटाबेस में लिखोगे, वो होगा T zero, okay, and A undo करना है, सो पुरानी वैल्यू लिखना पड़ेगी आपको, ओरिजिन नई वैल्यू हटा करके that means 1000। सो ये लॉग रिकॉर्ड आप डेटाबेस में एंटर कर देंगे, सॉरी लॉग फाइल में एंटर कर देंगे। ओके, सो इस लॉग रिकॉर्ड को बोलते हैं हम अंडू लॉग रिकॉर्ड, और ये लॉग रिकॉर्ड इंडिकेट करता है कि आ, ए की जो वैल्यू है उसे 1000 कर दिया गया है। ओके, ओल्ड वैल्यू को रिस्टोर कर दिया है। आप देख रहे हैं यहाँ पर नई वैल्यू नहीं लिखी है क्योंकि अब हमें नई वैल्यू की ज़रूरत नहीं है, है ना, नई वैल्यू से हमारा कोई मतलब नहीं है, सो हमें उसे लिखने की ज़रूरत नहीं है। सो ये जो लॉग रिकॉर्ड है जिसमें केवल ओल्ड वैल्यू मेंशन होती है, इस लॉग रिकॉर्ड को हम बोलते हैं undo log record. Okay, so undo operation में ये लॉग रिकॉर्ड लिखा जाता है और जब एक एक करके सारी इंस्ट्रक्शंस अंडू हो जाती हैं, जैसे ये भी इंस्ट्रक्शन अंडू हो गई, then ये वाली भी इंस्ट्रक्शन अंडू हो गई, then ये इसको भी आपने अंडू कर दिया, इसको भी अंडू कर दिया, और अंडू करते करते आप T I T zero start पर आ गए। टी जीरो स्टार्ट मतलब जहाँ ट्रांजेक्शन का जो स्टार्ट लॉग रिकॉर्ड है वहाँ तक आ गए। और जैसे ही आप स्कैन करते, बैक करते और अंडू करते हुए बाहर वापस आ गए, यहाँ आ गए, इसका मतलब अब आपका जो है काम कंप्लीट हो गया है, अंडू कंप्लीट हो गया। और जब अंडू कंप्लीट हो जाएगा तो आप एक लॉग फाइल में रिकॉर्ड एंटर कर देंगे, वो होगा टी जीरो एंड अबॉर्ट। ये लॉग रिकॉर्ड आप लॉग फाइल में लिख देंगे और ये लॉग रिकॉर्ड इंडिकेट करेगा कि हमने ट्रांजैक्शन टी जीरो को अबॉर्ट कर दिया है। ओके, सो अंडू जो ऑपरेशन है इसका काम क्या होता है कि आ, ये किसी भी ट्रांजैक्शन में जो पार्शियल चेंजेस किए हैं उनको, उनको हटा देता है। ओके, और उसके लिए वो दो तरीके के लॉग रिकॉर्ड लिखता है, एक तो है अंडू लॉग रिकॉर्ड, ये वाला अंडू लॉग रिकॉर्ड, और एक अबॉर्ट लॉग रिकॉर्ड, जो कि इंडिकेट करता है कि ट्रांजैक्शन को सक्सेसफुली अबॉर्ट कर दिया गया है, अंडू कर दिया गया है। सो that means इसका इंपैक्ट अब जीरो कर दिया गया है, सो that आपने एटॉमिसिटी प्रॉपर्टी इंश्योर कर दी। ओके, सिमिलरली, हाँ बोलो,
सर बट जब सर अबोर्ट अबोर्ट जो है ना वो भी सेम वर्क करता है अंडू भी सेम वर्क करेगा।
Abort, abort, undo operation abort operation को परफॉर्म करता है। जब आप अंडू फंक्शन एग्जीक्यूट करते हैं, so you can call it an algorithm और फंक्शन। तो जब आप इस अंडू फंक्शन को एग्जीक्यूट करते हैं तब ये कंप्लीट जब हो जाता है तब हम कहते हैं कि ट्रांजैक्शन अबॉर्ट हो गया। तो अंडू जो ऑपरेशन है इसका काम है एक पार्शियली एग्जीक्यूटेड ट्रांजैक्शन को अबॉर्ट कर देना। ठीक है, अंडू का जैसे आप किसी अंडू कब क्यों करते हो आप, आपने अब जब किसी फाइल में देखा होगा अंडू क्यों करते हो आप, जब आप, अ, मान लीजिए पीपीटी बना रहे हैं या एमएस ऑफिस में कोई फाइल में कुछ काम कर रहे हैं तो अंडू आप क्यों करते हैं? ऑब्वियसली कुछ आपसे गलती हो गई है, मिस्टेक हो गई है, तो आप उसको हटाने के लिए, है ना, तो उसको हटाने के लिए आप जो ना अंडू ऑपरेशन परफॉर्म करते हो फाइल में, कंट्रोल जेड कंट्रोल जेड करते चले जाते हो। और कहाँ तक कंट्रोल जेड करते हो?
जिस पॉइंट तक जहाँ जहाँ तक गलतियाँ हैं और जो फाइनल जो लास्ट करेक्शन स्टेट थी आपकी, जहाँ पर आपको सब मालूम है कि यहाँ तक सब कुछ करेक्ट है, उस स्टेट तक आप आ जाते हो अंडू करते हुए।
यहाँ तक।
तो सेम वैसे ही यहाँ भी हो रहा है। आपको मालूम है कि ट्रांजैक्शन के स्टार्ट होने से पहले डेटाबेस करेक्ट स्टेट में था,
स्टार्ट पहले डेटाबेस करेक्ट स्टेट में था।
तो आप अंडू करते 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 आ जाते हैं स्टार्ट पर, टी जीरो स्टार्ट पर।
तो आप अंडू करते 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 स्टार्ट पर।
और टी जीरो स्टार्ट जो है आ, वो पॉइंट है जहाँ पर डेटाबेस करेक्ट स्टेट में था। ओके, सो अंडू ऑपरेशन से आप सेम अंडू जैसे आप करते हैं, ये फिलोसफी भी इसकी वही है। यहाँ भी आप ट्रांजैक्शन के जो चेंजेस हैं उनको अंडू कर दे रहे हो और करेक्टेड करेक्ट जो स्टेट है डेटाबेस की वो किस जगह होगी, जहाँ ट्रांजैक्शन एक्चुअली स्टार्ट हुआ था, तो आप उस स्टेट पर ला करके रुक जाते हैं। और ये मार्क करने के लिए कि ट्रांजैक्शन अंडू हो चुका है, इसके लिए आप दो तरीके के लॉग रिकॉर्ड लॉग फाइल में लिखते जाते हैं। टी एक तो है अंडू लॉग रिकॉर्ड, जिसमें आप अंडू लॉग रिकॉर्ड में आप तीन वैल्यू लिखते हैं। ध्यान रखना इसको अंडू लॉग रिकॉर्ड नहीं समझना है, ये मॉडिफिकेशन है। तो इसमें हम ओल्ड वैल्यू मेंशन करते हैं, केवल नई वैल्यू नहीं लिखते हैं। सो एक अंडू टाइप का लॉग रिकॉर्ड डेटाबेस के लॉग फाइल में एंटर करते हैं और जब ट्रांजैक्शन के स्टार्ट तक आप एग्जीक्यूट करते हुए, रिवर्ट करते हुए, अंडू करते हुए पहुँच जाते हैं, तो उस टाइम पर एक लॉग रिकॉर्ड लॉग फाइल में एंटर कर देते हैं, जिस जो इंडिकेट करता है कि हमने इस ट्रांजैक्शन को अंडू कर दिया है। That means ये पार्शियली तो एग्जीक्यूट हुआ था, ये अब मार्क रहेगा लॉग फाइल में, ये इंफॉर्मेशन है कि ये ट्रांजैक्शन पार्शियली एग्जीक्यूट हुआ है, लेकिन अबॉर्ट इंस्ट्रक्शन ये इंडिकेट करती है, अबॉर्ट लॉग रिकॉर्ड ये इंडिकेट करता है कि इस ट्रांजैक्शन को हमने अंडू कर दिया है। ओके, सो ये है अंडू ऑपरेशन। Now दूसरा जो ऑपरेशन है वो है आपका रीडू। Now redo में हम एक्चुअली कुछ नहीं करते हैं। रीडू एक्चुअली क्या होता है कि जो आ, हम केवल उन मॉडिफिकेशन को जस्ट रिपीट कर देते हैं। सो ये रीडू आपके फाइल वाले रीडू से डिफरेंट है, ध्यान रखना है। सो रीडू ऑपरेशन हम एक्चुअली कब करते हैं कि आप जैसा कि आपको याद होगा कि कई बार ऐसा भी चांसेस हैं या समटाइम्स रिकवरी के बाद में या रिकवर आपके फेलियर के टाइम पर ऐसा सिचुएशन हो सकता है जब ट्रांजैक्शन कमिट तो हो गया था, that means उसकी कमिट इंस्ट्रक्शन कमिट हो गई थी और बफर में भी मॉडिफिकेशन राइट हो गए थे और बफर में मॉडिफिकेशन राइट हो गया और आपने मान लिया कि ट्रांजैक्शन कमिट हो गया क्योंकि कमिट लॉग लिख दिया गया था। लेकिन ऐसा तो हो सकता है ना कि जो मॉडिफिकेशन बफर में थे वो डिस्क में नहीं जा पाए और आपको मालूम है कि बफर में जो मॉडिफिकेशन होता है वो तो लॉस्ट हो जाता है। अब यहाँ पर सिचुएशन क्या हो गई, आपने बफर में मॉडिफिकेशंस करा लिए सारे और उसके बाद ट्रांजैक्शन को कमिट कर दिया और कमिट का मतलब हो गया यूजर का काम पूरा हो गया, यूजर ने जो ट्रांजैक्शन इनिशिएट किया था यूजर का काम हो गया, यूजर को समझ में आ गया, यूजर को पता लगा दिया, बता दिया आपने कि आप जो टास्क कर रहे थे, जिस टास्क के लिए आपने जो ट्रांजैक्शन इनिशिएट किया था वो कंप्लीट हो गया है। तो यूजर ने मान लिया कि मेरा काम हो गया है। तो यूजर का जब टास्क कंप्लीट हो गया है, चाहे वो अमाउंट ट्रांसफर कर रहा हो या और कोई मॉडिफिकेशन कर रहा हो, आपने इंडिकेट कर दिया कि आपका मॉडिफिकेशन जो कर रहे थे आप ट्रांजैक्शन के थ्रू वो डन हो गए।
लेकिन वो मॉडिफिकेशन केवल बफर में हो सकता है हुए हों, डिस्क में नहीं हुए हों, और उसी टाइम पर डिस्क में मॉडिफिकेशन हुए और क्रैश हो गया। आप चाहते थे उसे ट्रांसलेट करना आ, कि वो डिस्क में चले जाएँ, लेकिन आपको मालूम है कि बफर मैनेजर आप आप अपने बेस पर वो खुद डिसाइड करता है, उसके अपने क्राइटेरियाज हैं राइट करने के लिए मॉडिफिकेशंस को। तो हो सकता है वो राइट करने से पहले ही क्रैश हो गया सिस्टम, और जो बफर में राइट मेमोरी के जो रैम मेमोरी के बफर में जो मॉडिफिकेशंस थे वो लॉस्ट हो गए। और जब बफर में लॉस्ट हो गया कंटेंट तो ऑब्वियसली अब आपको आपको वो दोबारा नहीं मिलने वाले हैं रिकवरी के टाइम पर, क्योंकि रैम में जो कुछ होता है सब क्लियर हो चुका होता है। सो that means आप अब इसका मतलब हुआ सीधे सीधे आपके जो मॉडिफिकेशन थे ट्रांजेक्शन के कमिटेड के वो लॉस्ट हो गए। तो अब उनको कैसे रिकवर किया जाए? तो उनको रिकवर करने के लिए एक ऑप्शन है लॉग फाइल्स में जो मॉडिफिकेशन मार्क कर दिए गए थे, क्योंकि आपको मालूम है कि जब भी कोई मॉडिफिकेशन हुआ था लॉग फाइल में उसकी एंट्री थी। ओके नाउ अब फेलियर के टाइम पर आपके पास जो प्रॉब्लम है वो ये है कि आपको कभी-कभी आइडिया ही नहीं होता है कि ये ट्रांजैक्शन के मॉडिफिकेशन एक्चुअली राइट हो गए थे या नहीं हुए थे। ओके, बफर में राइट हो गए थे, ऐसा भी हो सकता है कि ट्रांजैक्शन कमिट हो गया, उसके मॉडिफिकेशन बफर में राइट हुए थे और फिर वो डिस्क में भी राइट हो गए थे। सोचो एक केस तो ये पॉसिबिलिटी, एक केस तो ये हो सकता है। दूसरा केस ये हो सकता है कि ट्रांजैक्शन ने मॉडिफिकेशन जो बफर में किए थे वो बफर में ही है और वो बफर का कंटेंट लॉस्ट हो गया, डिस्क में नहीं राइट हो पाए थे। दोनों पॉसिबिलिटी है, ठीक है। और आप श्योर नहीं है कि कौन सा काम हुआ था, तो इससे बेटर क्या है कि आप वो मॉडिफिकेशंस को लॉग फाइल की मदद से फिर से कर दीजिए। मतलब ओल्ड वैल्यू को चेक कर, ओल्ड वैल्यू को न्यू वैल्यू से, ओल्ड वैल्यू को न्यू वैल्यू से राइट कर दीजिए। और इस ऑपरेशन को हम बोलेंगे रीडू ऑपरेशन। सो हो सकता है रीडू हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि हम उन्हीं ऑपरेशंस को दोबारा कर रहे हैं जो ट्रांजैक्शन कर चुका है। और आपको मालूम है कि एक ही वैल्यू को दोबारा रीडू करने से कुछ होने वाला नहीं है। For example suppose transaction T zero का ही हम एग्जाम्पल लेते हैं। ट्रांजैक्शन टी जीरो ने पहले मान लीजिए ए की वैल्यू को वन थाउजेंड से 950 राइट किया। ओके, सो now अब ये चेंजेस हो सकता है कि केवल लॉग फाइल में मार्क कर दिए गए थे, एक्चुअली नहीं हो पाए थे डिस्क में, मतलब ये डिस्क में चेंजेस नहीं आ पाए थे। तो आप इसको रीडू कर दीजिए। रीडू का मतलब है कि ये चेंजेस को दोबारा कर दीजिए, मतलब ए की वैल्यू को फिर से 1000 की जगह पर 950 राइट कर दीजिए, ए की वैल्यू को फिर से 950 राइट कर दीजिए। तो उससे कोई प्रॉब्लम तो होने वाली नहीं है। अगर ए की वैल्यू 950 थी और आपने दोबारा 950 लिख दिया तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, अगर मॉडिफिकेशन ट्रांसलेट नहीं हो पाया था डिस्क में तो हो सकता है कि ए की वैल्यू 1000 ही रह गई। तो अब आपकी ड्यूटी है इसी लॉग रिकॉर्ड को देख करके फिर से आप क्या कर दीजिए, ए की वैल्यू को 950 राइट कर दीजिए डिस्क में जा करके, ठीक है।
सो, इससे क्या हो गया, अब आप श्योर हो गए कि अगर आप इन ऑपरेशंस को फिर से कर देंगे तो ए की वैल्यू 950 हो जाएगी और बी की वैल्यू 2050 थी तो वो 2050 हो जाएगी। ओके, हाँ, अगर 2050 थी उसी के ऊपर दोबारा 2050 लिख दे रहे हैं, मतलब वो मॉडिफिकेशन ऑलरेडी हो गए थे, तो दोबारा करने से कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, है ना। सो रीडू से हम जब हम श्योर हो जाते हैं कि ट्रांजैक्शन ने बफर में राइट कर पाया था कि नहीं, सॉरी बफर मैनेजर ने जो ना डिस्क के मॉडिफिकेशंस जो है ना राइट कर दिए थे या नहीं किए थे रिकवरी से फेलियर से पहले, तो आप उनको दोबारा से कर दीजिए एक बार और, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आप जस्ट श्योर हो जाएँगे इससे कि हाँ अब वो चेंजेस हैं गारंटीडली डिस्क में लिख दिए गए हैं। पहले लिखे हुए थे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं लिखे तो अब लिख दिए जाएँगे। सो अल्टीमेटली आपके चेंजेस डेटाबेस में रिफ्लेक्ट होने लग जाएँगे जो ट्रांजैक्शन टी जीरो ने किए थे। सो, इस ऑपरेशन को हम बोलते हैं रीडू ऑपरेशन, ठीक है। और रीडू ऑपरेशन हार्मफुल नहीं होता है, ओके। अगर आपने इसे कितनी बार भी कर दीजिए वो जो चेंजेस थे वो वही की वही रहेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप दो बार रीडू करेंगे तो वैल्यू दुगनी हो जाएगी या चार गुनी हो जाएगी या स्क्वायर हो जाएगा, ओके, वैल्यू वही रहेगी। आप अगर 950 इस रिकॉर्ड को देख करके जहाँ भी डिस्क में जो वैल्यू है वेरिएबल की वहाँ बार बार 950 लिखते रहो तो हमेशा वो 950 ही लिखेगा। ऐसा तो नहीं होगा कि दोगुना हो जाएगा दू, दूसरी बार लिखने पर या दोबारा लिखने पर स्क्वायर हो जाएगा, 950 ही रहेगा। तो आप रीडू कितनी बार भी करिए, तो हालाँकि हमें बार बार रीडू करने की जरूरत नहीं है, लेकिन हम एक बार तो एटलीस्ट रीडू रिकवरी के बाद कर सकते हैं। और जब हम एक ट्रांजेक्शन को रीडू कर देंगे तो हम श्योर हो जाएँगे कि उसके चेंजेस अब परमानेंट हो गए हैं। पहले से परमानेंट थे तो कोई इशू नहीं है, आपने रीडू करके उनको परमानेंट कर दिया। तो रीडू का काम क्या है? ड्यूरेबिलिटी प्रॉपर्टी को इंश्योर करना। सो हम रीडू किसके लिए करते हैं? वो ट्रांजैक्शंस जो कमिट हो गए थे। और पता कैसे चलेगा कि कौन से ट्रांजैक्शंस को रीडू करना है? तो ऑब्वियसली उसके लिए आपको क्या करना है, देखना है कि उस ट्रांजैक्शन के लिए टीआई स्टार्ट रिकॉर्ड आया और फिर TI commit record log file में है कि नहीं है। सो जिन जिन रिकॉर्ड्स के लिए, सॉरी जिन जिन ट्रांजैक्शंस के लिए टीआई स्टार्ट और टीआई कमिट, मतलब स्टार्ट और कमिट लॉग रिकॉर्ड मिल रहा है, उनको सीधे सीधे आपको रीडू करना है एक बार। वो पहले से परमानेंट थे उनके चेंजेस या नहीं भी थे, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप उनको एक बार रीडू कर दीजिए। सो रीडू एक तरीके का प्रिकॉशनरी ऑपरेशन है जिसकी मदद से आप क्या करते हैं, कमिटेड ट्रांजैक्शंस के जो मॉडिफिकेशंस हैं उनको ड्यूरेबिलिटी बनाते हैं। That means उनकी ड्यूरेबिलिटी इंश्योर करते हैं कि उनके मॉडिफिकेशन डिस्क में देखने चाहिए। ओके, सो ये दो बेसिक ऑपरेशंस हैं जो आपका रिकवरी मैनेजर मॉड्यूल परफॉर्म करता है रिकवरी के टाइम पर, ठीक है। और कुछ लॉग रिकॉर्ड्स लिखे जाते हैं। ओके, सो I hope ये भी आपको रीडू ऑपरेशन भी समझ में आ गया होगा।
Yes sir.
हम्म।
सो let's summarise कि आपको अगर फेलियर से रिकवरी करना हो तो क्या-क्या ऑपरेशन करना होंगे। सो, जब आपको फेलियर से रिकवरी करना हो तो जैसा कि मैंने बताया कि रिकवरी मैनेजर जब फेल, एक फेलियर होने के बाद जब सिस्टम रिस्टार्ट होगा तो सबसे पहले काम क्या होगा, रिकवरी मैनेजर चार्ज लेता है और कोई मॉड्यूल काम नहीं करेगा, सबसे पहले रिकवरी मैनेजर चार्ज लेगा। और रिकवरी मैनेजर का क्या काम होगा, सबसे पहले काम ये होगा कि वो ये आइडेंटिफाई करेगा कि कौन-कौन से ट्रांजैक्शंस ऐसे हैं जिनको अंडू करने की जरूरत है। ठीक है, पहला उसका गोल क्या होगा, जैसे ही वो स्टार्ट होता है ऑब्वियसली सबसे पहला टास्क तो होगा लॉग फाइल को पूरी तरह से रीड करके डाउनलोड कर लेना। सो, चाहे वो रिमोट साइट पर है, अगर लोकल साइट पर अवेलेबल नहीं है तो रिमोट साइट से एक्सेस कर लेना। और मोस्ट प्रोबेबली अगर आपके जो क्रैश हुआ है, फेलियर हुआ है, उसमें डिस्क अगर खराब नहीं हुई है तो आपको लोकल ही लोकल लॉग फाइल आपको मिल जाएगी। तो लॉग फाइल रीड कर ली। Now log file के बेस पर अब रिकवरी मैनेजर का काम सबसे पहले ये होगा कि उसे ये पहचानना है कि कौन-कौन से ट्रांजैक्शन ऐसे थे जो कंप्लीट नहीं हो पाए थे। जब क्रैश हुआ जो उस समय कौन-कौन से ट्रांजैक्शन से जो एग्जीक्यूट हो रहे थे लेकिन कंप्लीट नहीं हो पाए थे। सो, पहले जो ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट हो रहे थे कंप्लीट नहीं हो पाए थे उनको क्या करना है, आपको अंडू करना पड़ेगा, क्योंकि आपको मालूम है एटॉमिसिटी प्रॉपर्टी क्या कहती है कि ट्रांजैक्शन या तो पूरा एग्जीक्यूट होना चाहिए या बिल्कुल एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए। सो, आपको ऐसे ट्रांजैक्शन आइडेंटिफाई करने हैं रिकवरी मैनेजर को जो पार्शियली एग्जीक्यूटेड हो पाए हैं। मतलब पार्शियल एग्जीक्यूशन का मतलब जिनका लॉग फाइल में आपको टीआई स्टार्ट रिकॉर्ड तो मिल रहा है ट्रांजैक्शन टीआई के लिए, लेकिन टीआई ट्रांजैक्शन जो है उसका ना तो आपको कमिट रिकॉर्ड मिल रहा है और ना ही अबॉर्ट रिकॉर्ड मिल रहा है। सो, जिसका कमिट भी नहीं रिकॉर्ड नहीं मिल रहा है और अबॉर्ट लॉग रिकॉर्ड भी नहीं मिल रहा है, इसका मतलब सीधा सीधा क्या है कि ये ट्रांजैक्शन स्टार्ट तो हुआ था, कुछ इसने हो सकता है एक टास्क भी परफॉर्म किया होगा, कुछ चेंजेस किए होंगे, लेकिन कमिट रिकॉर्ड नहीं है, इसका मतलब ये ट्रांजैक्शन पार्शियली एग्जीक्यूटेड है, कमिट नहीं हो पाया है, अबॉर्ट भी नहीं हुआ है, तो इसको आपको अंडू करना है। सो, आप पहले आइडेंटिफाई करेंगे कौन-कौन से ट्रांजैक्शन है जिनको आपको अंडू करना है, और जब आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि ये ट्रांजैक्शंस अंडू करने हैं तो आप उनको पहले अंडू कर देंगे और उनकी इंफॉर्मेशन आप लॉग फाइल में लिखते जाएंगे कि ये ये ट्रांजैक्शन हमने अंडू कर दी है। ओके, नेक्स्ट स्टेप आपकी होगी कि अब आपको आइडेंटिफाई करना होगा कौन-कौन से ट्रांजैक्शंस ऐसे थे जिनको हमें रीडू करना है। रीडू करने का मतलब कि वो ट्रांजैक्शन कमिट हो गए थे या अबॉर्ट हो गए थे। ठीक है, सो आपको लॉग फाइल में देखना पड़ेगा कि कौन-कौन से ट्रांजैक्शन ऐसे हैं जिनके लिए टीआई स्टार्ट रिकॉर्ड तो मिल रहा है लेकिन साथ में एक कमिट रिकॉर्ड भी मिल रहा है, या फिर स्टार्ट मिल रहा है और कमिट के साथ, स्टार्ट के साथ अबॉर्ट मिल रहा है। देखिए दो ही पॉसिबिलिटी होंगी कि एक ट्रांजैक्शन अगर स्टार्ट हुआ है तो उसके लिए टी आई ट्रांजैक्शन अलर्ट से, तो उसके लिए स्टार्ट रिकॉर्ड मिलेगा टी आई स्टार्ट, ठीक है। जो ट्रांजैक्शन स्टार्ट अवेलेबल है उसके लिए टी आई स्टार्ट तो मिलेगा, और अगर वो ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो गया है तो आपको टी आई कमिट भी मिलेगा, ठीक है। एक चांस तो ये है कि आपको टी आई स्टार्ट मिला और टी आई कमिट मिल गया, इसका मतलब ये ट्रांजैक्शन कैसा है, कमिट हो गया है। तो इस ट्रांजैक्शन को, ये जो कमिट हो गया इसको आपको सिर्फ रीडू कर देना है, ओके। क्योंकि रीडू आप क्यों कर रहे हैं, आप ये इंश्योर करना चाहते हैं कि इसके मॉडिफिकेशंस हो सकता है डिस्क में राइट हो गए हो या नहीं भी हो, आपको नहीं पता है, तो आप सिर्फ इसको एक बार रीडू कर दीजिए, तो इसके जो भी मॉडिफिकेशन थे अब डिस्क में दिखने लग जाएँगे। और आ, ये जो टास्क है, इस ट्रांजैक्शन का टास्क वो पूरा हो गया, इसकी ड्यूरेबिलिटी प्रॉपर्टी इंश्योर हो गई। अब ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि टी आई स्टार्ट तो मिले लेकिन कमिट की जगह पे आपको मिले आगे लिखा हुआ टी आई अबॉर्ट, है ना। और जिनके लिए अबॉर्ट लिखा मिल रहा है टी आई अबॉर्ट, उनको क्या करना है आपको, सॉरी, जिनके लिए अबॉर्ट रिकॉर्ड स्टार्ट मिला एंड then कुछ देर बाद आपको आगे जाकर के अबॉर्ट रिकॉर्ड दिखा दिखाई दिया। सो, इसका मतलब क्या है, ये ट्रांजैक्शन अबॉर्ट कर दिया गया था, तो अबॉर्ट कर दिया गया था, लॉग फाइल में इसके बारे में लिखा है, तो इसका मतलब क्या है, हो सकता है अबॉर्ट लॉग रिकॉर्ड तो तभी लिखा होगा जब इसके मॉडिफिकेशंस को आपने अंडू कर दिया है। That means ये ट्रांजैक्शन ऐसा है जिसे अंडू कर दिया गया था, लेकिन हो सकता है कि ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि अंडू जब आप कर रहे थे तो वो अंडू केवल लॉग फाइल में हो पाया था, एक्चुअली डिस्क में नहीं हो पाया था। तो एक बार आप इनके इंस्ट्रक्शंस जो लिखे गए थे, आपने अंडू लॉग रिकॉर्ड लिखे थे, तो उनको दोबारा से एक बार फिर से एग्जीक्यूट कर दीजिए सिर्फ। और इसके एग्जीक्यूशन से क्या होगा, क्योंकि आपको मालूम है अंडू लॉग रिकॉर्ड में एक ही वैल्यू लिखी होती है, जो कि इस ट्रांजैक्शन के जो कि अबॉर्ट हुआ है उसके मॉडिफिकेशन से पहले वैल्यू क्या थी, ओल्ड वाली वैल्यू, तो आप उसको दोबारा से ओल्ड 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 कर दीजिए। सो जो भी ओल्ड वैल्यूज थी वो वापस अगर नहीं किसी वजह से डिस्क में नहीं लिख पाएँगी तो आप उनमें ओरिजिनल वैल्यूज आपकी जो ओल्ड वैल्यू थी वो एज it is अपने फाइनल स्टेट में आ जाएँगे, ठीक है। सो इस तरीके से जो रीडू ऑपरेशन में आप एक्चुअली दो ट्रांजैक्शंस दो तरीके से रीडू कर रहे हैं, दो तरीके के ट्रांजैक्शंस को रीडू कर रहे हैं, जो कमिट हो गए और जो अबॉर्ट हो गए। सो इनसे क्या होगा, जो पर, इनके चेंजेस जो थे पर श्योर हो जाओगे आप कि ये चेंजेस डिस्क में आ गए हैं।
ओके, सो ये तीन टास्क आपको एक्चुअली मेनली करने हैं कि ऐसे ट्रांजैक्शंस जिनके लिए स्टार्ट तो मिला लेकिन ना तो कमिट और अबॉर्ट मिला। तीसरी पॉसिबिलिटी जो थी ना कि स्टार्ट तो मिला लेकिन ना तो कमिट मिला ना अबॉर्ट मिला। तीन ही पॉसिबिलिटी हो सकती है। ट्रांजैक्शन जब स्टार्ट हुआ है तो या तो वो कमिट होगा या फिर अबॉर्ट होगा या उसके उसके लॉग फाइल में उसके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं होगी। तो कमिट और अबॉर्टेड ट्रांजैक्शन है, इनका मतलब क्या है, लॉग फाइल में ये कमिट हो गए हैं, तो हो सकता है डिस्क में कमिट नहीं हो पाए हो एक्चुअली, तो आप इनको रीडू कर दीजिए तो ये कमिट हो जाएंगे अपने लेवल से। कमिट वाला कमिट हो जाएगा, अबॉर्ट वाला अबॉर्ट हो जाएगा। ये केस में आपको क्या करना है, अंडू कर देना है। अंडू का मतलब इस ट्रांजैक्शन को अबॉर्ट कराना है, तो अबॉर्ट के लिए आप अंडू फंक्शन कॉल करेंगे। सो ये मेन तीन टास्क हैं जो आपको रिकवरी मैनेजर को परफॉर्म करना पड़ते हैं। ये कैसे होते हैं we will see. Okay, अभी तक कोई क्वेश्चन अभी तक के डिस्कशन से?
No.
No. So let's see an example. So आप देख सकते हैं सिनेरियो ए। सो ट्रांजैक्शन आप देखेंगे ये वही ट्रांजैक्शन फिर से टी जीरो है, लेकिन अब हम ट्रांजैक्शन के डिटेल नहीं जाएंगे। सो, यहाँ आप देख रहे हैं कि लॉग फाइल में सपोज ये सिचुएशन है, मतलब एक ट्रांजैक्शन टी जीरो है जिसका जो आपको स्टार्ट होते दिख रहा है, then दो लॉग रिकॉर्ड लिखे हुए हैं। सो, ये लॉग रिकॉर्ड क्या इंडिकेट कर रहे हैं कि ए की वैल्यू को इस ट्रांजैक्शन ने एक हज़ार से नौ सौ पचास किया है, बी की वैल्यू को दो हज़ार से दो हज़ार पचास किया है। लेकिन जब आपको मान लीजिए लॉग फाइल इस सिचुएशन में दिखाई देती है तो आप देख रहे हैं यहाँ पर स्टार्ट तो है लेकिन अबॉर्ट रिकॉर्ड नहीं है या कमिट रिकॉर्ड नहीं है, है ना। सो कौन सा केस बन गया, तीसरा वाला जो मैंने सबसे लास्ट में बताया कि स्टार्ट तो हुआ है ट्रांजैक्शन लेकिन अबॉर्ट हुआ था वो या कमिट हुआ था इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो ऐसे ट्रांजैक्शन को हम क्या बोलते हैं, पार्शियली एग्जीक्यूटेड ट्रांजैक्शन। सो इसको क्या करना है, हमें अबॉर्ट करना पड़ेगा। सो इसके लिए क्या करेंगे हम, अबॉर्ट करने के लिए लॉग फाइल में पहले तो अबॉर्ट रिकॉर्ड लिखेंगे और जब अबॉर्ट रिकॉर्ड लिख दिए जाएंगे तो अबॉर्ट रिकॉर्ड में हम दो रिकॉर्ड इसमें ऐड करेंगे। एक रिकॉर्ड ऐड करेंगे टी जीरो बी दो, दो हजार, टी जीरो ए एक हजार, है ना, और फिर टी जीरो अबॉर्ट। सो इस केस में, सो ऐसी सिचुएशन में रिकवरी मैनेजर इसको सीधे सीधे अबॉर्ट कर देगा। केस वन। केस टू पर आइए, इसमें आप देखेंगे दो ट्रांजैक्शंस दिखाए हैं, टी जीरो स्टार्ट। अब टी जीरो स्टार्ट में आप देख रहे हैं ये कमिट भी दिखाई दे रहा है, टी जीरो कमिट। सो ये ट्रांजैक्शन का मतलब है ये कमिटेड ट्रांजैक्शन है। सो इस कमिटेड ट्रांजैक्शन को आपको सिर्फ क्या करना है, रीडू करना है। ओके, क्योंकि हो सकता है ये जो चेंजेस थे कि ए की वैल्यू को 950 करना था, बी की वैल्यू को 2050 करना था, ये मॉडिफिकेशन जो थे बफर में हुए थे, सिर्फ डिस्क में नहीं हो पाए थे।
एक पॉसिबिलिटी तो ये है। दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो सकता है कि ये जो मॉडिफिकेशन है मतलब ए की वैल्यू 950 बी की वैल्यू 2050 डिस्क में भी लिख गई है। दोनों में से कोई सा भी सिनारियो हो तो आपको सिर्फ इसे रीडू कर देना है। तो दोनों ही केस में आप ये इंश्योर कर रहे हैं कि डिस्क में ए की वैल्यू 950 होना चाहिए, बी की वैल्यू 2050 होना चाहिए। तो आपने क्या कर दिया, इनको इंस्ट्रक्शंस को जस्ट रीडू कर दिया है, इसे भी रीडू कर दिया, मतलब 1000 जो था ए की वैल्यू उसे 950 कर दिया। सो डिस्क में अगर ऑलरेडी 950 थी तो उसके ऊपर 950 ओवरराइट करने से कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, नहीं थी 950 तो आपने 950 कर दिया उसको। सिमिलरली बी की वैल्यू को, जो कि हो सकता है डिस्क में 2000 रही हो, मॉडिफिकेशन नहीं ट्रांसलेट हो पाया था, तो उसे आपने 2050 कर दिया। या हो सकता है कि डिस्क में मॉडिफिकेशन हो गया था फेलियर से पहले, क्रैश से पहले, तो वो भी दोबारा 2050 लिखने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो ये लाइन आप एग्जीक्यूट कर देंगे रीडू ऑपरेशन के थ्रू, क्योंकि रीडू हम उन ट्रांजेक्शन को करते हैं जो या तो कमिटेड थे या अबॉर्टेड थे फेलियर से पहले। So whatever the case, इस ट्रांजेक्शन के चेंजेस परमानेंट हो जाएँगे। नाउ अगर यहाँ देखिए आप, तो ये क्या है कि ट्रांजेक्शन टी वन स्टार्ट तो हुआ, लेकिन यहाँ पर कमिट रिकॉर्ड नहीं दिख रहा है, ना अबॉर्ट दिख रहा है, ठीक है। सो जब कमिट रिकॉर्ड नहीं है तो आप इसको क्या करेंगे, अंडू करेंगे। सो इसे अंडू करने के लिए आप क्या करेंगे, एक तो 700 जो तो वैल्यू थी सी की, आपको इसे 600 राइट कर देंगे। तो डिस्क में अगर गलती से छह, 600, अ, राइट हो गया था तो आपको इसको वापस से 700 कर देना है, क्योंकि ओल्ड वैल्यू लेकर के आना है। नहीं चेंज हुआ है तब भी 700 कर देना है, और एक लॉग रिकॉर्ड ऐड कर देना है लॉग फाइल में, जो कि इंडिकेट करेगा कि ये रिकॉर्ड हमने चेंज कर दिया है। और फिर बाद में टी वन स्टार्ट जब, अ, की जगह टी वन स्टार्ट तो रहेगा, लेकिन इसके बाद बाद में एक लॉग रिकॉर्ड में, अ, लॉग फाइल में लॉग रिकॉर्ड ऐड हो जाएगा, वो होगा T one comma abort. So इस तरीके से ये रिकॉर्ड अब, अ, मतलब ये लॉग, ये ट्रांजेक्शन अबॉर्ट कर दिया जाएगा टी वन। अब तीसरा सिनारियो आप देखेंगे, इसमें तीनों दोनों ट्रांजेक्शन कमिटेड हैं, दोनों के लिए कमिट इंस्ट्रक्शन दिखाई दे रही है। तो इन दोनों को क्या करना है, सिर्फ आपको रीडू करना है। रीडू का मतलब इनके मॉडिफिकेशन को 1000 को वापस 950 राइट करना है, इसको 2050 राइट करना है बी की वैल्यू को, और सी की वैल्यू को वापस 6000 करना है। अगर ये ऑलरेडी ऐसे ही थी वैल्यू तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं थी तो हो जाएँगे। तो इस तरीके से आपका डेटाबेस कंसिस्टेंट स्टेट में आ जाएगा। तो कोई भी सिनारियो हो, लॉग फाइल की मदद से आप इस तरीके से रिकवरी कर सकते हैं। ओके, सो, uh, ये तो था बेसिक कॉन्सेप्ट्स। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है चेक पॉइंट, वो मैं डिस्कस कर लेता हूँ, फिर हम क्लोज करेंगे, सो that फिर नेक्स्ट क्लास में हमारे पास केवल और केवल एल्गोरिथम डिस्कस करने को रह जाएगी कि ये जो ऑपरेशन है इनको हम ऑर्गेनाइज कैसे करते हैं। एल्गोरिथम का मतलब ये इन ऑपरेशन को हम ऑर्गेनाइज वे में एक फ्लो में कैसे परफॉर्म करेंगे। सो, अभी तो हमने केवल ऑपरेशंस कैसे कैसे परफॉर्म होने हैं, ये कौन कौन से बिल्डिंग ब्लॉक ऑपरेशंस हैं वो डिस्कस किए हैं। सो, इसमें एक ऑपरेशन और है जो कि, अ, है चेक पॉइंट वाला। सो चेक पॉइंट के अब क्वेश्चन आता है कि why we need check point, या चेक पॉइंट की बात हम क्यों कर रहे हैं। ओके, सो चेक पॉइंट का मतलब क्या है कि जैसे, अ, कई बार क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि फेलियर ऑकर हुआ, आपकी ये लॉग फाइल है, जिसमें ट्रांजैक्शंस की एंट्री है। नाउ एक आपकी लॉग फ़ाइल बनती जा रही थी और एक ये जो पॉइंट ऑफ़ टाइम है, let's say this point of time T पर फेलियर ऑकर हो गया। ओके, फेलियर ऑकर हो गया और मान लीजिए यहाँ से आपकी लॉग फ़ाइल स्टार्ट हो रही थी, फ़र्स्ट एंट्री है लॉग फ़ाइल की। ओके, अब जब फेलियर ऑकर हुआ तो फेलियर ऑकर होने के बाद रिकवरी मैनेजर का काम क्या है, वो लॉग फ़ाइल आपकी इतनी ही लिखी गई होगी फेलियर के टाइम पर, इस जगह पर लास्ट लॉग रिकॉर्ड होगा और आपके लॉग फ़ाइल को डाउनलोड करके रिकवरी मैनेजर ने क्या किया, लॉग फ़ाइल को रीड करना शुरू कर दिया। नाउ वो लॉग फ़ाइल को रीड कैसे करेगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में, क्योंकि लॉग फ़ाइल को रीड करके उसे जानकारी निकालनी है रिकवरी मैनेजर को कि कौन कौन से ट्रांजैक्शन जो है ना कमिट हो गए थे तो उनको अंडू, उनको रीडू कर देना है, और कौन कौन से ट्रांजैक्शन अबॉर्ट हो गए थे उनको भी रीडू कर देना है। लेकिन कौन कौन से ऐसे ट्रांजैक्शन थे जिनका आ, जो स्टार्ट तो हुए हैं लेकिन अबॉर्ट ना तो अबॉर्ट हो पाए या कमिट नहीं हो पाए। ओके, सो अब आपको क्या करना पड़ेगा, लॉग फ़ाइल में अब अगर आपको ऐसे ट्रांजैक्शन ढूंढना है तो आपको सर्च करना पड़ेगा, है ना। बैकवर्ड से सर्च करिए चाहे फॉरवर्ड से सर्च करिए, सो it depends कि किस ऑर्डर में सर्च करना है उस पर आपकी एल्गोरिथम की एफिशिएंसी डिपेंड करेगी। सो अल्टीमेटली आपको सर्च करना पड़ेगा लॉग रिकॉर्ड्स में। तो आपके पास एक फाइल है उसमें बहुत सारे लॉग रिकॉर्ड्स हो सकते हैं। अगर एक बहुत बड़ा डेटाबेस है जिसमें रेगुलरली डेली लाखों ट्रांजैक्शंस एग्जीक्यूट होते हैं तो आप इमेजिन कर सकते हैं लॉग फाइल में कितने रिकॉर्ड्स होंगे। सो लॉग फाइल्स में millions records, millions of records हो सकते हैं या बहुत लार्ज नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन the database कि डेटाबेस किस स्केल पर यूज हो रहा है, उसके कस्टमर्स कितने हैं, या जो सर्विस इंप्लीमेंट हो रही है और जिसके बैकग्राउंड में वो डेटाबेस है उसके सर्विस के कस्टमर्स कितने हैं। इमेजिन करिए आईआरसीटीसी के डेटाबेस को, उसमें कितने लाखों ट्रांजैक्शंस डेली परफॉर्म होते हैं। तो लॉग फाइल में आप इमेजिन कर सकते हैं कि करोड़ों इस तरीके के लॉग रिकॉर्ड्स होंगे, है ना। सो, अब आपको जब फेलियर ऑकर हुआ है तो फेलियर ऑकर होते समय आपको अब क्या करना पड़ेगा, रिकवरी के टाइम पर जब रिकवरी मैनेजर रन होना शुरू करेगा तो वो लॉग फाइल रीड करता है। अब उसकी अगली ड्यूटी क्या होगी, ये पता करना कि कौन कौन से ट्रांजैक्शंस थे ऐसे जो स्टार्ट हुए लेकिन क्रैश तक कमिट नहीं हो पाए थे। सो, ऐसे ट्रांजैक्शंस को कैसे पता लगाएँगे आप कि उनके लिए आप देखेंगे कि स्टार्ट रिकॉर्ड तो मिल रहा है लेकिन कमिट या अबॉर्ट नहीं मिल रहा है। एट मीन्स ये ट्रांजैक्शन पार्शियल एग्जीक्यूटेड है और इन्हें हमें अंडू करना है। तो आपको वो ट्रांजैक्शंस पता करना पड़ेंगे इस फाइल में ढूंढ करके जो अंडू करने हैं। इसके बाद उन ट्रांजैक्शंस की इंफॉर्मेशन निकालनी है जो स्टार्ट हुए थे और कमिट भी हो गए हैं या स्टार्ट हो गए थे लेकिन अबॉर्ट करना पड़ गया था। That means उनको हमें रीडू करना है। तो आपको एक पूरी लिस्ट प्रिपेयर करना पड़ेगी सेट ऑफ ट्रांजैक्शंस की, जिनको अंडू करना है, जिनको रीडू करना है। ओके, अब आप इमेजिन करिए जिस फाइल में मिलियंस और बिलियंस ऑफ लॉग रिकॉर्ड लिखे हुए हैं उसमें सर्च करना कितना कॉस्टली अफेयर हो सकता है।
है ना? क्योंकि आपको सर्च यहाँ से बिगिनिंग से, मतलब पूरी फाइल को बिगिनिंग से और यहाँ तक सर्च करना पड़ेगा, और ये सर्च बहुत कॉम्प्लेक्स हो सकती है। लेकिन आपको अगर हम ये कहें कि हमें सर्च स्टार्ट तक करने की जाने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर हम टाइम टू टाइम जो ट्रांजैक्शंस कंप्लीट हो गए तो उनको कमिट भी कर रहे हैं उनके क्योंकि जो मॉडिफिकेशंस हैं आपको याद होगा, डेफर्ड जो मॉडिफिकेशन हो या इमीडिएट मॉडिफिकेशन हो, कोई भी मॉडिफिकेशन हो, बफर मैनेजर पीरियोडिकली जो भी चेंजेस थे उनको डिस्क में लिखता है। वो हमेशा तो नहीं करता है, लेकिन एक पीरियड में, एक पीरियड के बाद वो सारे मॉडिफिकेशंस को परमानेंट भी कर देता है। तो हमें इसके फाइल को स्टार्ट तक जाने की क्या जरूरत है, हम उस पॉइंट तक ही जाएँगे जिस पॉइंट तक डिस्क में चेंजेस बफर मैनेजर ने परमानेंट कर दिए थे। सो let's say वो ये पॉइंट ये था, यहाँ तक जो चेंजेस थे, यहाँ से लेकर के यहाँ तक चेंजेस सब रिकवरी जो आपका बफर मैनेजर था उसने सब डिस्क में राइट कर दिए हैं, ये आपको मालूम है। ओके, सो इसका मतलब क्या हुआ कि इससे पहले के सारे ट्रांजैक्शंस जो भी थे, चाहे वो कंप्लीट हुए थे नहीं भी हुए थे, लेकिन उन वो सेफ हैं, मतलब यहाँ तक डेटाबेस कंसिस्टेंट स्टेट में है, और इससे पहले के जितने ट्रांजैक्शंस हैं या तो वो कमिट हो चुके थे या अबॉर्ट हो चुके थे। ठीक है, पार्शियल एग्जीक्यूशन का तो सवाल ही नहीं उठता है, क्योंकि इस पॉइंट ऑफ टाइम पर तो पार्शियल एग्जीक्यूशन जो ट्रांजैक्शन का है वो यहाँ दिखाई देगा। सो let's say ये जो पॉइंट है जहाँ पे सारे ट्रांजैक्शंस या तो कमिटेड थे या अबॉर्टेड थे, पार्शियल एग्जीक्यूटेड कोई नहीं था, क्योंकि यहाँ पे एक पॉइंट था जिसमें सारे ट्रांजैक्शन के चेंजेस को हमने परमानेंट कर दिया था। सो, इस पॉइंट को हम बोलते हैं चेक पॉइंट। ठीक है, सो चेक पॉइंट जो है एक ऐसा पॉइंट होता है, तो check point is a point where सारे ट्रांजैक्शंस के जो चेंजेस थे वो परमानेंटली आपने राइट कर दिए थे, सो उनको रीडू करने की कोई जरूरत नहीं है, है ना। और उनको अबॉर्ट, वो अगर अबॉर्ट हुआ होगा तो उसके भी चेंजेस कर दिए गए थे, अबॉर्ट भी करा दिया गया था सक्सेसफुली, तो यहाँ आपको अबॉर्ट करने की भी जरूरत नहीं है। मतलब इसके पॉइंट बियॉन्ड, इस पॉइंट के बियॉन्ड आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये चेंजेस परमानेंट हैं डिस्क में, तो इनको अंडू करने की कोई जरूरत नहीं है, है। सो अंडू करना कितना, कहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक, इस पॉइंट तक, केवल इन के बीच में जो भी मॉडिफिकेशंस हुए थे ट्रांजैक्शंस के, या जो ट्रांजैक्शंस यहाँ एक्टिव थे, इसके बाद जो कमिट हुए हैं या अबॉर्ट हुए हैं यहाँ इस पॉइंट के बाद, उनको आपको हैंडल करना है। ऐसे ट्रांजैक्शंस जो इस लाइन के पहले, इस चेक पॉइंट के पहले कमिट हो चुके थे या अबॉर्ट हो चुके थे, उनकी टेंशन आपको नहीं लेना है, क्योंकि उनके चेंजेस परमानेंट हैं। हाँ, कुछ ऐसे ट्रांजैक्शन जरूर हो सकते हैं जो ये कम स्टार्ट यहाँ हुए थे लेकिन कमिट या अबॉर्ट इस लाइन के बाद हो रहे हैं, चेक पॉइंट के बाद, सो चेक पॉइंट जो है ना, चेक पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पर आपको मालूम है कि यहाँ पर इंफॉर्मेशन है कि ट्रांजैक्शन के जो चेंजेस थे सब ट्रांजैक्शंस कमिट हो चुके हैं, उनके चेंजेस परमानेंट हो चुके हैं, ड्यूरेबल हो चुके हैं। तो इस चेक पॉइंट तक ही हमें यहाँ के बाद जो ट्रांजैक्शंस एक्टिव थे उन्हीं को हैंडल करना है। तो हमारा काम अब आसान हो जाएगा, हमें केवल इस स्पेस में ही सर्चिंग करनी है और यहाँ देखना है कि कौन-कौन से ट्रांजैक्शंस थे जो कमिट नहीं हो पाए थे या अबॉर्ट नहीं हो पाए थे। Now check point में एक इंफॉर्मेशन और मेंटेन की जाती है। चेक पॉइंट जब मार्क किया जाता है तो एक हर चेक पॉइंट को एक यूनिक आइडेंटिफायर दिया जाता है। सो चेक पॉइंट का इसका यूनिक आइडेंटिफिकेशन लेट से सी के है, ओके, और इसके साथ में एक लिस्ट होगी। ये लिस्ट बताएगी कि इस चेक पॉइंट से पहले कौन-कौन से ट्रांजैक्शन एक्टिव थे, क्योंकि ऐसा भी चेक ट्रांजैक्शन तो कभी भी एक्टिव हो सकता है ना। तो ट्रांजैक्शन हो सकता है कुछ ट्रांजैक्शन ऐसे थे जो इस पॉइंट से पहले एक्टिव थे और अभी भी एग्जीक्यूट हो रहे हैं, क्योंकि चेक पॉइंट पर आप केवल उन्हीं ट्रांजैक्शन के चेंजेस को परमानेंट करते हो जो कमिट हो गए हो या अबॉर्ट हो गए हो, ओके। लेकिन ऐसे ट्रांजैक्शन जो अभी काम कर रहे हैं, कंटिन्यू है उनका वर्क, उनको हम उनके चेंजेस को परमानेंटली सेव नहीं कर सकते, है ना। सो चेक पॉइंट जनरली दो चीजें मेंटेन करता है, एक चेक पॉइंट की आईडी होगी और यहाँ पर लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस होंगे जो इस चेक पॉइंट से पहले एक्टिव हो चुके थे, that means they were in active state. So check point दो चीजें रिकॉर्ड कर रहा है कि एक तो उस टाइम पर जब चेक पॉइंट बनाया गया उस समय एक्टिव ट्रांजैक्शन कौन-कौन से थे और चेक पॉइंट का आइडेंटिफायर। सो आपको केवल वही ट्रांजैक्शंस को यहाँ से पहले जो ट्रांजैक्शन स्टार्ट हुए होंगे, बहुत सारे ट्रांजैक्शन स्टार्ट हुए होंगे, लेकिन सबको आपको केयर करने की जरूरत नहीं है, केवल यहाँ पर केयर करने की जरूरत है जो चेक पॉइंट में लिस्टेड है। और यहाँ लिस्टेड ये बताएगा कि ये वो ट्रांजैक्शन है जो चेक पॉइंट के टाइम पर कमिट नहीं हुए थे, उससे पहले स्टार्ट तो हुए हैं लेकिन चेक पॉइंट जब लिखा गया था तब वो एक्टिव स्टेट में थे। तो इनको आपको देखना पड़ेगा कि इनको कमिट या अबॉर्ट करना है। तो आपको कभी-कभी चेक पॉइंट के बियॉन्ड तो जाना पड़ेगा, लेकिन कुछ लिमिटेड ट्रांजैक्शंस को देखने के लिए जाना पड़ेगा, वो भी बहुत ज्यादा बिगिनिंग में या बहुत ज्यादा दूर आपको नहीं जाना पड़ेगा। चेक पॉइंट के कुछ टाइम आसपास ही आपको वो ट्रांजैक्शंस मिल जाएँगे या उनकी जानकारी मिल जाएगी। तो अब आपका काम क्या रहेगा कि वो ट्रांजैक्शंस को हैंडल करना है जो चेक पॉइंट के टाइम पर एक्टिव थे या चेक पॉइंट के बाद स्टार्ट हुए हैं, उन्हीं को कमिट, अंडू, रीडू जो भी उनका कुछ करना है वो आपको करना पड़ेगा। सो चेक पॉइंट क्या करता है, आपका काम बचा देता है, जो सर्च है आपका सर्च स्पेस उसे मिनिमाइज कर देता है या स्मॉल बना देता है। तो इससे आपकी जो रिकवरी का टास्क है वो इजी और एफिशिएंट हो जाता है। Okay, so this is the main point of check point. ध्यान रखना है यहाँ पर हम चेक पॉइंट में जो अजम्पशन लेके चल रहे हैं वो अजम्पशन ये है कि जब चेक पॉइंट राइट होता है तब कोई भी ट्रांजैक्शन अपना काम नहीं कर रहा होता। हम सारे कुछ देर के लिए ट्रांजैक्शंस के एग्जीक्यूशन को, राइटिंग को रोक देते हैं एक्चुअली उनका, वो डेटाबेस में मॉडिफिकेशन नहीं, बफर में कोई मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते हैं। हालाँकि ये एक अजम्पशन जो है ना ये काफ़ी आ, मतलब आप कह सकते हैं कंजर्वेटिव है, क्योंकि आ, हम जनरली जो करंट मॉडिफिकेशन डेटाबेसेस हैं वो चेक पॉइंट के टाइम पर भी डेटाबेसेस को, ट्रांजैक्शंस को, डेटाबेस को मॉडिफाई करने की परमिशन देते हैं, लेकिन वो चेक पॉइंट्स मेंटेनिंग फिर कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो हमें भी अब सिंप्लिसिटी के साथ डील करना है, तो हम ये मानते हैं कि चेक पॉइंट जब राइट किया जा रहा है तब किसी भी ट्रांजेक्शन को कोई मॉडिफिकेशन करने की परमिशन नहीं दी जाती है। सो, सारे मॉडिफिकेशन सस्पेंडेड रहेंगे, डेटाबेस अपना चेक पॉइंट राइट कर देगा, देन आप ट्रांजेक्शन अपना मॉडिफिकेशन रिज्यूम कर सकते हैं। ओके, सो सो दैट कोई भी अननेसेसरी प्रॉब्लम अराइज नहीं होगी। नहीं तो फिर चेक पॉइंट के राइट करने के टाइम पर ही जो मॉडिफिकेशन हो रहे हैं तो फिर वो चेक पॉइंट को और प्रोसेस को कॉम्प्लेक्स बना देते हैं। Okay, so this is the concept of check point. So check point का फायदा क्या है कि अब आपको बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शंस को अंडू और रीडू नहीं करना पड़ेगा, केवल जेन वही ट्रांजैक्शंस को अंडू रीडू करने की जरूरत पड़ेगी जिनको जेन्युइनली आपको रीडू या अंडू करना है, और आपका जो लॉग फाइल का सर्च स्पेस है वो भी छोटा हो जाएगा। ओके, सो इससे आपकी रिकवरी प्रोसेस काफ़ी आसान हो जाती है। So this is the check point. So ये आज की क्लास में हमने सारे लगभग रिकवरी जो मैनेजर है उसकी जो एल्गोरिथम है उसके बिल्डिंग ब्लॉक्स सारे डिस्कस कर लिए हैं। सो नाउ नेक्स्ट क्लास में हम लोग रिकवरी एल्गोरिथम जो है वो एक्चुअल जो रिकवरी एल्गोरिथम है वो डिस्कस करेंगे। Okay, so next class is very important, so सब लोगों को अटेंड करना है।